नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में उत्कृष्ट और मॉडल स्कूलों में शिक्षकों की अभी नहीं होगी बहाली, सभी भर्तियां रद्द। Jharkhand के 80 उत्कृष्ट और 325 प्रखंड स्तरीय मॉडल विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना इस संबंध में जल्द ही जिलों को दिशा निर्देश भेजेगा। विद्यालयों में लगभग 3000 शिक्षकों की नियुक्ति होनी है, जिसके लिए जिला स्तर पर प्रक्रिया शुरू की गई थी। जिलों द्वारा नियुक्ति के लिए आवेदन भी आमंत्रित किया गया था। इस दौरान राज्य सरकार द्वारा जिला स्तरीय नियुक्ति में ईडब्ल्यूएस के आरक्षण को स्वीकृति दे दी गई है। इसके बाद Jharkhand शिक्षा परियोजना ने इस नियुक्ति को रोकने का निर्णय लिया है। अगले सप्ताह नए सिरे से नियुक्ति को लेकर दिशा निर्देश जारी किया जाएगा। विद्यालयों में कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। बता दें, प्लस टू विद्यालय के लिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ व हाई स्कूल के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास प्रति माह मानदेय निर्धारित किया गया है। उत्कृष्ट विद्यालय व प्रखंड स्तरीय मॉडल स्कूल में नियुक्ति के लिए फिर आरक्षण रोस्टर क्लियर किया जाएगा। अब सरकार के निर्णय के अनुरूप दस फीसदी आरक्षण ईडब्ल्यूएस कोटि के अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। पलामू टाइगर रिजर्व में बाघ के हमला से युवक घायल, रिम्स में भर्ती। पलामू टाइगर रिजर्व में बाघ के हमले में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया है। उसे राजधानी Ranchi के रिम्स में भर्ती कराया गया है। बता दें, मामला शुक्रवार की शाम का है, जब छिपादोहर पूर्वी क्षेत्र के चुंगरू गांव अंतर्गत कोरवा मड़ई जंगल में बाघ ने एक युवक पर हमला कर दिया। वन विभाग की टीम सात टीम को बाघ की तलाश में लगाया गया है। सात टीम में चालीस वनकर्मी हैं। बता दें, बेतला के रेंजर शंकर पासवान ने इस बात की पुष्टि की है कि हमला बाघ ने ही किया है। उन्होंने बताया कि छिपादोहर पूर्वी के कोरवा मड़ई जंगल में शुक्रवार की शाम बाघ ने युवक पर हमला किया था। युवक का वन विभाग की निगरानी में रिम्स में समुचित इलाज कराया जा रहा है। साथ ही माइकिंग व पर्चा के माध्यम से लोगों को लगातार सतर्क किया जा रहा है। टीएसपीसी के टॉप कमांडर रंजय सहित पांच नक्सली गिरफ्तार। पलामू पुलिस को प्रतिबंधित नक्सली संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने टीएसपीसी के टॉप कमांडर रंजय सहित पांच नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, पलामू पुलिस के अधिकारी गिरफ्तार नक्सलियों से पूछताछ कर रहे हैं। बता दें कि गिरफ्तार नक्सलियों ने ही 21 मार्च को नवा बाजार थाना के कंडा घाटी में स्थित एसकेएम ईट भट्टे में खड़े पांच वाहनों को आग के हवाले कर दिया था। 21 मार्च रात ग्यारह बजे तीस से चालीस हथियारबंद उग्रवादी सत्यानंद मेहता के ईट भट्टे में लेवी की मांग को लेकर पहुंचे थे। उग्रवादियों ने सबसे पहले मुंशी और ईट भट्टे में कार्यरत मजदूरों को बंधक बनाया था।
टाटा स्टील में जल्द निकलेगी 2000 वैकेंसी। टाटा स्टील समूह जमशेदपुर में वित्तीय वर्ष 2025-26 तक करीब 4000 करोड़ रुपए निवेश करेगा। यह निवेश अप्रैल 2023 से शुरू हो जाएगा। वित्तीय वर्ष 2025-26 तक टाटा स्टील और उससे जुड़ी कंपनियों में निवेश के साथ करीब 2000 युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। कंपनी नई बहाली में राज्य सरकार की स्थानीय नीति का भी पालन करेगी। इसके तहत कंपनी पचहत्तर प्रतिशत स्थानीयों को बहाल करेगी। बता दें, टाटा स्टील के नए वित्तीय वर्ष में निवेश प्रोग्राम के लिए अप्रैल के प्रथम सप्ताह में भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल होंगे। यह पहला मौका होगा जब टाटा स्टील के बड़े निवेश को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हरी झंडी दिखाएंगे। नहाय खाय के साथ चार दिवसीय चैती छठ महापर्व शुरू। चार दिवसीय चैती छठ महापर्व शनिवार से शुरू हो रहा है। महापर्व के पहले दिन व्रती अहले सुबह विभिन्न नदियों, तालाबों और घरों में स्नान करने के बाद भगवान सूर्य को अर्घ देंगी। बता दें, व्रती शक्ति की कामना करने के साथ ही पर्व बिना किसी बाधा के संपन्न हो, इसकी भी कामना करेंगी। इसके बाद व्रतधारी घरों में पूजा अर्चना कर कद्दू, भात और चना का दाल सहित अन्य प्रसाद तैयार कर भगवान को अर्पित करेंगी। इसके बाद स्वयं इसे ग्रहण कर प्रसाद स्वरूप इसका वितरण करेंगी। उधर खरना व डूबते सूरज को अर्घ देने के लिए गेहूं, चावल सहित अन्य कुछ धोकर सुखाएंगी और उसके बाद उसे घर व मिल में पिसवाएंगी, जिससे प्रसाद तैयार किया जाएगा। इसके अलावा बाजार आदि से पूजन सामग्री की भी खरीदारी करेंगी। बोकारो में ट्यूशन टीचर ने छात्रा से की अश्लील हरकत, गिरफ्तार। बोकारो में ट्यूशन पढ़ाने के दौरान बारहवीं कक्षा की एक छात्रा को अश्लील वीडियो दिखाकर उसके साथ छेड़खानी की घटना शनिवार को सामने आई है। पुलिस ने सेक्टर चार निवासी आरोपी ट्यूशन शिक्षक ब्रह्मेश्वर सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। घटना सेक्टर बारह थाना क्षेत्र की है। शनिवार को सिटी डीएसपी कुलदीप कुमार ने बताया है कि आरोपी को पोक्सो एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया। आगे मामला का अनुसंधान किया जा रहा है। थाना प्रभारी दुल्हा चौड़े के मुताबिक तेईस मार्च की रात पीड़ित छात्रा की मां ने सेक्टर बारह थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। धनबाद के तीन खिलाड़ियों का Jharkhand योगा टीम में चयन। Jharkhand योगा संघ ने धनबाद के तीन खिलाड़ियों का चयन Jharkhand योगा टीम में किया है। ये राजस्थान में होने वाली राष्ट्रीय योगा चैंपियनशिप में Jharkhand का प्रतिनिधित्व करेंगे। प्रतियोगिता 25 से 28 मार्च तक चलेगी। इसमें देश भर से करीब 700 खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। प्रतियोगिता में Jharkhand टीम की ओर से धनबाद की कविता कुमारी, दीपक कुमार और पंकज कुमार अपने प्रतिभा दिखाएंगे। Jharkhand टीम में इनका चयन होने पर धनबाद जिला योगा संघ के अध्यक्ष भवानी बंदोपाध्याय, उपाध्यक्ष महावीर प्रसाद महतो, महेंद्र प्रताप, दिनेश यादव, ब्रह्मदेव यादव, अजय कुमार सिंह, कौशल कुमार सिंह आदि ने बधाई दी है।
रामनवमी को लेकर सुरक्षा व्यवस्था में 5000 होमगार्ड होंगे तैनात। Jharkhand में रामनवमी को लेकर सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता की जा रही है। इसके लिए पुलिस मुख्यालय की ओर से 5000 होमगार्ड की तैनाती के आदेश दिए गए हैं। इसके अलावा 24 जिलों में पुलिस बल की भी तैनाती की जाएगी। बता दें, Jharkhand में रामनवमी के अवसर पर विधि व्यवस्था के संधारण के लिए राज्य के 24 जिलों में 5000 होमगार्ड की तैनाती की जा रही है। इस संबंध में एडीजी अभियान के द्वारा स्वीकृत प्रदान कर दी गई है। इन सभी जवानों की तैनाती 28 मार्च से 1 अप्रैल तक के लिए होगी। Jharkhand पुलिस मुख्यालय की ओर से स्वीकृति आदेश में यह बताया गया है कि रामनवमी पर्व 2023 के अवसर पर विधि व्यवस्था के संधारण के लिए सभी जिलों के लिए 28 मार्च से लेकर 4 अप्रैल तक कुल पाँच दिन के लिए कुल पाँच हज़ार होमगार्ड जवानों की तैनाती पूरी प्रदेश में की जाएगी। राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता रद्द करने का विरोध। राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता खत्म किए जाने के खिलाफ कांग्रेस लगातार आंदोलन कर रहा है। इसी कड़ी में Ranchi में युवा कांग्रेस का प्रदर्शन हुआ। बता दें, राजधानी में उन्होंने पीएम का पुतला फूका और केंद्र सरकार पर निशाना भी साधा। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता समाप्त करने के विरोध में शनिवार को राजधानी में युवा कांग्रेस का प्रदर्शन हुआ। Ranchi के हरमू चौक पर कांग्रेस नेताओं ने पीएम नरेंद्र मोदी का पुतला फूका और केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। Ranchi के ट्रक ड्राइवर की बेटी सुषमा बनी मिस आइकॉन इंडिया। Ranchi के ओरमांझी ब्लॉक में एक गांव है रोला। इस गांव की बेटी सुषमा ने मिस आइकॉन ऑफ इंडिया का खिताब जीता है। इस प्रतियोगिता का आयोजन छत्तीसगढ़ में हुआ था। एक साधारण परिवार से आने वाली सुषमा आम लड़कियों के लिए किसी प्रेरणा से कम नहीं है। बता दें, सुषमा के पिता राजेंद्र महतो ट्रक ड्राइवर हैं और मां उर्मिला खेतीबाड़ी करती हैं। सुषमा बचपन से ही मॉडल बनना चाहती थी, सपना अब पूरा हुआ है। यह उन लड़कियों के लिए किसी प्रेरणा से कम नहीं है। यही नहीं, सुषमा ने कस्तूरबा बालिका विद्यालय से मैट्रिक किया है। आरटीसी स्कूल बुट्टी मोड़ से इंटर और अभी Ranchi विश्वविद्यालय के मास कॉम में प्रथम वर्ष की छात्रा है। Jharkhand राज्य बागवानी मिशन में गड़बड़ी। Jharkhand राज्य बागवानी मिशन में फ्रंट लाइन डेमोस्ट्रेशन के नाम पर गड़बड़ी की आशंका है। राज्य सरकार के योजना एवं वित्त विभाग ने प्रारंभिक जांच में कई बिंदुओं पर आपत्ति जताई है। विभाग को आशंका है कि इस स्कीम का संचालन तय नियमों के विपरीत किया गया। ऑडिट टीम ने विभाग को स्थिति स्पष्ट करने को कहा है। टीम ने जांच के दौरान केस स्टडी के तौर पर कुछ स्कीम लिया है। बता दें, राजधानी Ranchi के पिस्का नगरी के एक मामले की जांच के क्रम में ऑडिट की टीम ने पाया है कि एक लाभुक को बिना जमीन के 18.75 लाख रुपए की स्कीम दे दी गई। टीम ने पाया कि भोला महतो को दी गई स्कीम मार्च 2017 को पूरी हो गई थी, जबकि भोला महतो और उनकी पत्नी के नाम से जमीन 24 अगस्त 2018 में निबंधित दिखाया गया।
गर्मी के मौसम में स्कूल की टाइमिंग में बदलाव को लेकर सीएम को पत्र। पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर सरकारी एवं सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों में ग्रीष्मकालीन समय में कक्षा संचालन के लिए विभाग द्वारा जारी समय को परिवर्तन करने का आग्रह किया। सरकारी विद्यालय को एक अप्रैल से 30 जून तक प्रातः सात बजे से दो बजे दिन तक कक्षा संचालन करने का निर्देश दिया गया है। विधायक ने इसमें परिवर्तन की मांग की है। विधायक प्रदीप यादव ने मुख्यमंत्री को प्रेषित पत्र में कहा है कि विद्यालयों में ग्रीष्मकालीन अवधि में कक्षा संचालन के लिए विभाग द्वारा 15 मार्च को एक आदेश जारी किया गया है, जिसमें सरकारी विद्यालय को 1 अप्रैल से 30 जून तक प्रातः सात बजे से दो बजे दिन तक कक्षा संचालन का निर्देश दिया गया। साथ ही इस अवधि में एक बजे दिन से दो बजे तक बच्चों की खेल गतिविधियाँ शामिल हैं। उस समय काफ़ी गर्मी का समय रहता है, जिसे उन्होंने काफ़ी अव्यवहारिक करार दिया है। अर्थ आवर डे आज। बिजली की बर्बादी को रोकने के लिए हर साल की तरह इस साल भी 25 मार्च शनिवार को दुनिया भर में अर्थ आवर डे मनाया जाएगा। शनिवार 25 मार्च 2023 को रात साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक गैर जरूरी लाइट स्वेच्छा से बंद रखकर इस पहल में अपना योगदान दे सकते हैं। बता दें, वर्ष 2007 से चलाया जा रहा अर्थ आवर अभियान पर्यावरण के लिए दुनिया का सबसे बड़ा जमीनी आंदोलन बन गया है। इसे भारत समेत एक सौ बहत्तर देशों का समर्थन मिल रहा है। टाटा पावर ने अर्थ आवर 2023 को बढ़ावा देने के लिए world wide fund for nature का समर्थन किया है। मौसम विभाग ने 26 मार्च यानी रविवार को कृतिका नक्षत्र और प्रीति योग में व्रती पूरे दिन उपवास रहकर संध्या काल में खरना की पूजा के बाद प्रसाद ग्रहण करेंगी। इसी के साथ व्रतियों का 36 घंटे का निर्जला उपवास शुरू हो जाएगा। लेकिन इस कठिन व्रत के दौरान इस बार मौसम व्रतधारियों का भरपूर साथ देगा। कारण है कि 26 मार्च को बारिश होगी, वहीं 27 मार्च को अस्ताचलगामी सूर्य को जब लोग अर्घ देंगे उस दिन आसमान में बादल छाए रहेंगे। वहीं 28 मार्च को उदयमान सूर्य को अर्घ अर्पित कर जब व्रती पारण करेंगी उस दिन आसमान साफ हो जाएगा। इससे छठ व्रतियों को सबसे ज़्यादा राहत मिलेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.